Zombie Apocalypse.
Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, अभी तक मैंने कुछ भी नहीं किया। कुछ भी मीन्स हस्बैंड जी जा चुके हैं ब्रेकफास्ट करके, और मैंने सोचा पहले मैं मेहंदी लगा लेती हूँ, उसके बाद मैं और सब काम करूँगी, तब तक दो तीन घंटा हो जाएगा। तो मैंने मेहंदी को क्या किया था, रात में भिगोकर और छोड़ दिया था, और मॉर्निंग में मैंने इसमें कॉफ़ी पाउडर डाला है, एलोवेरा जेल डाला है और दही डाला है। आप चाहो तो इसमें कड़ी पत्ता और एक प्याज और मेथी को आप रात में भिगो के रख देना, और ये सब का पेस्ट बनाकर भी इसमें डाल सकते हो अगर आपका हेयर फॉल बहुत हो रहा है तो। तो आप, और हाँ, एक अड़हुल का जो होता है ना, क्या बोलते हैं यार उसको, हम लोग अड़हुल का फूल ही बोलते हैं, अभी याद नहीं आ रहा है मुझे। आप उसको भी इसमें डाल कर लगा सकते हो, और जब आप बालों को वॉश करोगे ना, आपके बाल से मतलब इतना सॉफ्ट हो जाता है और हेयर फॉल भी आपके रुक जाएंगे। तो अभी मैं मेहंदी लगा लूँगी, और मेहंदी लगाने के बाद अपना आज मैं सोच रही हूँ किचन क्लीन कर लूँ। किचन क्लीन मीन्स किचन तो रोज़ ही क्लीन होता है, बट कभी-कभी हम थोड़ा डीपली कर देते हैं ना, तो वैसे वाला मैं सोच रही हूँ। डब्बे उब्बे नहीं धोऊंगी मैं, बस जो स्लैब है और गैस वगैरह वही साफ़ करूँगी। तो, तो फाइनली मेरा मेहंदी लग गया है, और मैं ऐसे ट्राई करके अच्छे से छोड़ दूँगी। दो तीन घंटा तो मुझे लगेगा ही अभी काम करने में, तब तक ये ड्राई हो जाएगा। उसके बाद मैं हेयर को नॉर्मल वाटर से ही वॉश करूँगी। आज मैं शैम्पू वगैरह यूज़ नहीं करूँगी, कल मैं वॉश करूँगी अच्छे से शैम्पू लगा के, मीन्स रात में ऑयल लगा लूँगी, उसके बाद सुबह मैं शैम्पू से वॉश कर लूँगी। तो आ गई हूँ मैं किचन में, और ये जो बर्तन है ये मैंने वॉश किया है मॉर्निंग में, जो थोड़े बहुत रात के होते हैं बर्तन। और इसके पापा नाश्ता करके गए थे, मीन्स ब्रेकफास्ट करके, तो फिर वो भी बर्तन था, तो मैंने सबसे पहले बर्तन क्लीन करके रख दिया था स्लैब पर, ताकि वो सूख जाए। तो उसके बाद मैं इसे अंदर ड्रॉअर में रख दूंगी, और उसके बाद मैं आज किचन क्लीन करूंगी। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से करिएगा। और मैं ना सोच रही हूँ कोई और कंटेंट ना डालूँ, क्योंकि आप लोग सिर्फ ब्लॉग ही मेरा देखते हो और कुछ और कंटेंट मैं लेकर आती हूँ तो आप लोग ना तो उसको देखते हो और ना लाइक करते हो। तो वीडियोस बनाने में बहुत मेहनत लगता है, बट पता नहीं क्यों यार आप लोग को पसंद नहीं आता है कि क्या है, वो वीडियो मेरा चलता ही नहीं है, तो बहुत मन दुखी हो जाता है सच में।
सो मैं आज बर्नर धोने वाली हूँ तो इसके लिए आपके अगर बर्नर ज़्यादा ब्लैक हो गए हैं, मीन्स ज़्यादा गंदे हो गए हैं, तो मैं, मेरा तो थोड़ा हल्का फुल्का ही है, तो मैंने इसमें डाल दिया है इनो और मैं यहाँ डाल रही हूँ विनेगर और डाल दूँगी ठंडा पानी मैंने डाला है। अगर आपको ज़्यादा आपके बर्नर गंदे हैं तो आप इसमें खूब तेज़ गर्म पानी डालिएगा और उसे डालकर छोड़ दीजिएगा दस मिनट के लिए। और यहाँ मैं सूखे कपड़े से पहले इसमें जो मार लेती हूँ, मतलब जो भी थोड़े बहुत गिरे होते हैं ना, हम खाना वगैरह बनाते हैं तो सूखे कपड़े मार लूँगी, उसके बाद ही मैं क्लीन करती हूँ। और गैस अगर आपका जैसे कभी-कभी होता है ना, जंक वगैरह लग जाता है खाना गिर गिर के, तो वहाँ आप अगर आपके सरफ साबुन से साफ़ नहीं हो रहा है, क्लीन नहीं हो रहा है, तो आप कोलगेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोलगेट को जो हम पेस्ट मीन्स जिससे हम दांत क्लीन करते हैं, उससे आप थोड़ा सा ले स्क्रबर में और उसके बाद उससे गैस को साफ़ कर ले, बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। मैं तो फ़िलहाल यहाँ साबुन से ही साफ़ कर रही हूँ क्योंकि ये ज़्यादा गंदा है नहीं, मैं क्लीन करते रहती हूँ तो ये क्लीन ही रहता है। और होता क्या है ना, सामान ख़रीदने से कुछ नहीं, मीन्स सामान तो आप एक बार ख़रीदोगे बट उसमें मेहनत जब तक रहेगा ना वो तब तक करना होता है। पहले देखिए दो चूल्हे वाला मेरा गैस था तो आराम से साफ़ हो जाता, अब ये चार चूल्हे वाले, ये पीहू की वजह से ना मुझे इसे खोलना पड़ा यहाँ पर, वरना मैं इसे घर ले जाती। तो इसे साफ़ करने में बहुत मेहनत लगता है। तो मैंने इसे अच्छे से साफ़ कर लिया, मतलब साबुन लगा के, उसके बाद मैं ये नैपकिन से पूरा इसे साफ़ कर लूँगी, पोंछ दूँगी और उसके बाद गीला कपड़ा से साफ़ कर दूँगी। और जब भी हम गैस साफ़ करते हैं तो नीचे हम देखते नहीं हैं, तो क्या होता है ऊपर से हम क्लीन करते जाते हैं और जो ऊपर का थोड़ा बहुत पानी है वो नीचे जाता है। नीचे जाने की वजह से ना नीचे हम साफ़ तो करते नहीं हैं, मैं ऐसे पहले करती थी तो नीचे पूरा जंक लग जाता था। तो क्या करिएगा आप लोग के ऊपर से जब हम क्लीन करते हैं तो नीचे भी आप एक बार कपड़ा ज़रूर मारिएगा, नीचे मीन्स गैस चूल्हा के नीचे, क्योंकि जो ऊपर से हम साफ़ करते हैं तो पानी नीचे जाता है तो नीचे फिर जंग लग जाता है। देख सकते हो नीचे, यहाँ भी आप क्लीन ज़रूर से करिएगा, वरना वो धीरे हम ऊपर ऊपर क्लीन करते हैं और नीचे जंग लगता जाता है पानी की वजह से। तो मैं अभी ऐसे ही क्लीन करती हूँ। तो मेरा गैस देख सकते हो आप अच्छे से चमक गया है। इसके बाद मैं स्लैब साफ़ कर देती हूँ और जो दीवार है वो साफ़ कर देती हूँ, तो फिर मेरा किचन नीट एंड क्लीन हो जाता है। उसके बाद सारे बर्तन हैं वो क्लीन कर दूँगी। और मेरे पैरों में आज इतना दर्द हो रहा है ना, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं इधर से उधर हो रही हूँ। बस मुझे काम करने का मन आज बिल्कुल भी नहीं कर रहा था, बट करना तो पड़ेगा। तो जो गैस के वो रखा जाता है उसको मैं क्लीन कर देती हूँ और जो थोड़ा बहुत बर्तन है वो क्लीन कर दूँगी। और उसके बाद मैं आप लोग को बर्नर दिखाती हूँ साफ़ करके, वो बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है, बिल्कुल न्यू जैसा हो जाएगा। तो अगर आपके बर्नर ख़राब हो गए, मैंने तो यहाँ पर विनेगर डाला है, आप नींबू का रस भी डाल सकते हो, बट नींबू का रस मतलब कि मैं पहले नींबू से ही क्लीन करती थी, बट आप लोगों को पता ही है कि नींबू कितना महंगा हो गया है, हद से ज़्यादा ही महंगा हो गया है। मतलब जहाँ पहले दस रुपये का तीन चार हमें नींबू मिल जाती थी, वहाँ अभी दस रुपये का बस एक ही नींबू मिल रहा है। तो बहुत महंगा है भाई नींबू। तो उससे अच्छा है कि आप विनेगर से ही साफ़ करें। तो मैंने थोड़ा सा कोलगेट लिया है और उसके बाद मैंने थोड़ा सा इनो डाल दिया। बेकिंग सोडा है आपके पास तो बेकिंग सोडा भी डाल सकते हो और उसके बाद थोड़ा सा विनेगर डाल दिया। और मेरा चाकू भी देख सकते हो ये कैसे ब्लैक हो गया ये मुझे भी नहीं पता, बच्चों ने कुछ करामत किया होगा। तो मैं बहुत दिन से इसको सोच रही थी कि मैं क्लीन करूँ, तो ये भी क्लीन हो जाएगा इससे। और बर्नर को मैं अच्छे से इसी से क्लीन कर दूँगी और बहुत अच्छे से हो जाता है। आप लोग देखिएगा, जुड़े रहिएगा, अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा और मेरे इस बताए हुए नुस्खे को आजमाइएगा और मतलब kitchen tips को आजमाइएगा और देखिएगा आपका रिज़ल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। तो देख सकती हो अभी कितना चमकने लगा है मेरा ये बर्नर। सो, हुआ क्या ना, इसके पापा का कॉल आया है और मेरा दिमाग बिल्कुल ख़राब हो चुका है। जो जिस चीज़ का डर रहता है ना, मतलब हम अंदर से डरते रहते हैं शायद ये हो ना, सच में वो हो जाता है। तो देख सकते हो आप मेरे बर्नर कितने अच्छे से क्लीन हो गए हैं। तो आप लोग भी इस तरह से क्लीन कर सकते हो। तो हमने पहले हमारे बच्चे एपीएस में पढ़ते थे, तो हमने एडमिशन मतलब नर्सरी से हमारे बच्चे एपीएस में ही पढ़े हैं और अभी मेरा प्रिंस नाइन में चला गया। तो दिल्ली में अचानक से क्या हुआ ना, इस साल अचानक से इन्होंने फ़ी बढ़ा दिया, बहुत ज़्यादा ही फ़ी बढ़ा दिया, जिस वजह से थोड़ा सा दिमाग ख़राब हो गया था। तो इसके पापा ने बोला कि केवी में डाल देते हैं हम और क्या करेंगे, कोचिंग डाल देंगे। तो मैंने भी मैंने तो उनको पहले बोला कि नहीं यार मत डालो केबी, क्योंकि हम निकाल तो लेंगे एपीएस से, उसके बाद केवी में क्या होता है ना, एडमिशन लेते नहीं हैं जल्दी। मैंने उनको बहुत बार मना किया कि मत करो मत करो, बट उनका पता नहीं क्या दिमाग में हो गया था। अब आदमियों का आगे हमारा कहाँ चलता, उनको तो चाहिए था कि नहीं हम केवी में ही एडमिशन कराएंगे। तो देखिए अब कितना क्लीन हो गया है ना, कितना चमक रहा है। तो उन्होंने टीसी, मैंने उनको बोला टीसी निकालने से पहले आप एक बार बात कर लेना जाके कि वो लेंगे कि नहीं लेंगे, क्योंकि प्रिंस नाइन में चला गया, उस सीट मिलता नहीं है नाइन टेन का।
तो उन्होंने बोला, मिलेगा क्यों नहीं, हो जाएगा। तो उसके बाद उन्होंने टीसी निकाल लिया और वो जब एक दिन गए थे केबी में तो उन्होंने बोला कि आठ तारीख को हम एडमिशन स्टार्ट कर रहे हैं। तो जब ये कल गए, मीन्स कल आठ था, आज मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, कल का ये वीडियो है। तो उन्होंने बोला कि नहीं है, सीट नहीं है हमारे पास, मतलब कि हम तो ना इधर के रहे ना उधर के रहे। उसके बाद फिर इसके पापा एपीएस में गए तो उन्होंने बोला कि हमारे पास सीट नहीं है, हमने दे दिया किसी और को। तो बहुत ही दिमाग ख़राब हो रहा है सच में। आदमियों को जब कुछ बोलो ना वो सुनते नहीं है तो बहुत गुस्सा आता है। मैंने पहले बोला रिक्स मत लो, रिक्स मत लो, बट नहीं, इनको लेना था। और उसके बाद फिर जाके उन्होंने प्रिंसिपल से बात किया है तो फिर वो बोले हैं कि एक हफ़्ता तो मेरे बच्चों का ऐसे ही लॉस गया और अभी फिर उन्होंने बोला ठीक है सीट मिलेगा तो हम बताएंगे। अब पता नहीं कब तक मिलेगा, कब तक क्या होगा। माइंड इतना ख़राब है ना कि मैं बता नहीं सकती हूँ। तो सब काम हो गया मेरा, नहा के मैं आई हूँ पूजा करने के लिए। और आज का ब्लॉग यहीं तक। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE भी कर लीजिएगा। Okay, love you, take care, bye bye.
परमेश्वर की शक्तियाँ विविध तथा असंख्य हैं और वे हमारी बुद्धि के परे हैं, लेकिन बड़े बड़े विद्वान मुनियों तथा मुक्ता आत्माओं ने इन शक्तियों का अध्ययन करके इन्हें तीन भागों में बांटा है। सारी शक्तियाँ विष्णु शक्ति।